हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। आज हम कक्षा दस गणित के द्विघात समीकरण का पार्ट थ्री सॉल्व करेंगे और इस पार्ट थ्री में हम देखेंगे पूर्ण वर्ग विधि से द्विघात समीकरण को हल करना। ठीक है, दो विधियाँ हमने हल, दो विधियों से दो द्विघात समीकरण को हल करना सीख लिया। अब आज हम तीसरी विधि देखेंगे। तो इसमें पूर्ण वर्ग बनाना है। तो सबसे पहले क्या करते हैं, एक्स स्क्वायर के गुणांक को वन बनाते हैं, जो कि यहाँ पर पहले से ही है, ठीक है ना। इसके बाद हम क्या करते हैं, एक्स के गुणांक को सबसे पहले एक्स स्क्वायर के गुणांक पर अप्लाई करते हैं रूल, फिर एक्स के गुणांक पर। तो एक्स का गुणांक यहाँ पर क्या है, सात। तो लिखेंगे एक्स के गुणांक का आधा, तो x का गुणांक कितना है, सात, सात का आधा सात बटे दो, यहाँ पर लिख दो सात बटे दो का वर्ग करके जोड़ने व घटाने पर, ठीक है। तो देखते हैं, एक्स स्क्वायर माइनस सात एक्स और सात एक्स का आध, सात का आधा कितना होता है, सात बटे दो, इसका वर्ग एक बार हम जोड़ेंगे इसी में और एक बार हम क्या करेंगे, घटाएंगे, ठीक है ना। सबसे पहले एक्स स्क्वायर पर रूल लगाएंगे, फिर एक्स पर एक्स पर क्या रूल लगाएंगे कि एक्स का जो गुणांक है जो आगे लिखा रहता है, कितनी बार एक्स आया, सात बार, तो सात का आधा सात बटे दो, इसका वर्ग हम एक बार जोड़ेंगे और एक बार घटाएंगे, और प्लस का बारह इक्वल में जीरो। हल करो, एक्स स्क्वायर माइनस ये कौन सी संख्या है, विषम, तो विषम संख्या के लिए दो से गुणा दो से भाग, भाग कराएंगे तो सात बटे दो अलग कर देंगे, ठीक है ना। हमको बी बनाना है, ए स्क्वायर है प्लस बी स्क्वायर, ये कितना है, सात बटे दो, तो दो से भाग दो से गुणा। यह सीधी सीधी बात ले लो, अगर विषम संख्या है तो दो से गुणा भाग होगा ही होगा, सम में नहीं होगा।
ठीक है, बारह प्लस का है तो हम आगे लिख देंगे, और सात सत्ता उनचास और बटे में दो दूनी चार इक्वल टू जीरो। ये सूत्र बन गया हमारा, A square plus B square minus two A B, है ना। तो ये होता है ए माइनस बी का होल स्क्वायर प्लस, इसे सॉल्व करेंगे, इसके नीचे वन लिखेंगे तो ये हो जाएगा चार एकन चार और ये बारह चौक अड़तालीस, क्रॉस मल्टीप्लाई अड़तालीस, फिर क्या है बीच में माइनस माइनस उनचास इक्कन उनचास, इक्वल में कितना है जीरो, ठीक है ना। आगे सॉल्व करेंगे, इसे ऐसे लिखा रहने देंगे, एक्स माइनस सात बटे दो का होल स्क्वायर, यहाँ पर कितना बचेगा माइनस का वन और बटे में कितना है चार, इक्वल में जीरो। अब हम इसे क्या लिख सकते हैं, एक्स माइनस सात बटे दो का होल स्क्वायर तो है ही है, ठीक है, एक बटे चार को हम एक बटे दो का होल स्क्वायर लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं, एक का स्क्वायर एक, दो का स्क्वायर दो दूनी चार। अब ये सूत्र बन गया हमारा A square minus B square. तो A square minus B square किसके बराबर होता है, एक ब्रैकेट में ए प्लस बी और एक ब्रैकेट में ए माइनस बी। तो ए इतना है, एक बार जोड़ेंगे एक ब्रैकेट में और एक बार एक ब्रैकेट में घटाएंगे तो एक्स माइनस सात बटे दो से घटाएंगे एक बटा दो, इक्वल में कितना है जीरो। तो सॉल्व करते हैं, तो ये कितना है, एलसीएम लो, दो आएगा, यहाँ पर क्या है माइनस का सात और इधर क्या है प्लस का वन, एक्स एलसीएम लेंगे तो दो आएगा, इधर माइनस का सेवन माइनस का one equal to zero. Add करो तो एक्स ये कितना बचा माइनस का सिक्स बाई टू और इधर माइनस का एट बाई टू जुड़ जाएगा, माइनस सात माइनस एक माइनस का आठ, ये चार बचा यहाँ, यहाँ पर कितना बचा तीन। एक बार इसे जीरो के बटे में भेजेंगे तो एक्स माइनस तीन के इक्वल में जीरो आएगा, एक बार एक्स माइनस तीन को जीरो के बटे में भेजेंगे तो एक्स माइनस फोर के इक्वल में आएगा जीरो, तो एक्स की वैल्यू यहाँ से आ जाएगी फोर और यहाँ से आ जाएगी थ्री, ठीक है, यानी एक्स की दो वैल्यू तीन कामा चार, यही क्या हो जाएगा आंसर।
तो दूसरा क्वेश्चन अब हम लेते हैं। दूसरे क्वेश्चन में क्या है, दो एक्स स्क्वायर प्लस चार एक्स प्लस छः बराबर जीरो। सबसे पहले एक्स स्क्वायर का गुणांक देखते हैं कितना है, दो है, जितना हो उतने से भाग करो। तो एक्स स्क्वायर के गुणांक यानी कि दो से क्या कराएंगे, भाग कराओ। दो से भाग इधर हर एक टर्म में कराओ, दो से भाग, दो से भाग, दो से भाग, ठीक है। ये क्या हो जाएगा, कैंसिल, दो दूनी चार, दो तिहाई छः। हल करो, एक्स स्क्वायर प्लस का दो एक्स प्लस का तीन इक्वल में कितना आ गया, जीरो। इधर दो से जीरो को भाग कराएंगे तब भी ये जीरो हो जाएगा, ठीक है ना। एक्स स्क्वायर का गुणांक एक हो गया। अब एक्स के गुणांक को देखते हैं, एक्स का गुणांक क्या है, दो। तो एक्स का गुणांक, गुणांक मतलब कितनी बार एक्स आया है, दो बार, दो का क्या करते हैं, आधा, आधा मतलब दो बटे दो, दो से भाग कैंसिल होकर के कितना आ गया, एक, एक का वर्ग जोड़ने व घटाने पर, ठीक है। कितना आया, x square plus two x है ही है, प्लस का वन इसका स्क्वायर ऐड करते हैं और एक बार वन का स्क्वायर सब्ट्रैक्ट करते हैं, जोड़ने व घटाने पर, है ना, जोड़ेंगे और घटाएंगे, ये हर जगह यही करेंगे। एक्स के गुणांक का हमेशा आधे आधा कर देंगे, उसका वर्ग जोड़ेंगे और घटाएंगे। ये सूत्र बन गया हमारा। इसमें हमने बताया था ये सम संख्या है तो दो से गुणा दो से भाग नहीं होगा, विषम होगा तो हो जाएगा। ये a square plus b square plus two a into b है कि नहीं, तो ये बन गया ए प्लस बी का होल स्क्वायर। वन का स्क्वायर माइनस का वन होता है और थ्री इक्वल में जीरो। हल करेंगे तो एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर, ये कितना बचा, प्लस का टू इक्वल टू जीरो। अब एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर, इसे दो तरीके के साथ सॉल्व कर सकते हैं, दो तरीकों से। इधर दो को ले आएंगे, माइनस का हो जाएगा। अब इधर से स्क्वायर हटाएंगे तो इधर क्या लग जाएगा, रूट में, और एक बार वैल्यू आएगी प्लस की और एक बार आएगी माइनस की, ठीक है ना। तो x प्लस वन Is equals to कितना आया, प्लस माइनस अंडर रूट दो। तो एक बार पॉजिटिव वैल्यू लेंगे, x plus one is equals to under plus का माइनस में अंडर रूट माइनस में, और एक बार वैल्यू लेंगे एक्स प्लस वन माइनस का माइनस रूट दो, ठीक है। तब एक्स की वैल्यू ये प्लस है, इधर आएगा तो माइनस में, माइनस का दो रूट में और माइनस का वन, ये मिलेगी एक्स की वैल्यू। यहाँ पर एक्स इधर प्लस इधर आएगा तो माइनस, माइनस का अंडर रूट माइनस दो और माइनस का वन, ये मिल जाएगी। यही क्या हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है। अगर और वीडियो बनाना हो तो बताइए, कमेंट करिए, हम और भी बनाते हैं, ठीक है। धन्यवाद।